Alright, so hi guys, कैसे हो आप सब। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं about five things which I have learned in seven days. सात दिन के अंदर मैंने क्या क्या सीखा है, क्या क्या चीज़ें मैंने ऑब्जर्व की है दिल्ली में आने के बाद, मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। एंड आई कैन गारंटी कि जितने भी आउट स्टेशन स्टूडेंट्स हैं डेफिनेटली वो रिलेट कर पाएंगे इस वीडियो को, ठीक है। तो एंड तक ज़रूर देखना एंड आई होप सो अगर आप नहीं भी रिलेट कर पा रहे हो तो इन फ्यूचर ज़रूर रिलेट करोगे एंड ट्राई करना उन चीज़ों को आप जल्दी से जल्दी ओवरकम कर सको, ठीक है। तो बढ़ते हैं इसी के साथ आज की वीडियो में। तो नंबर वन चीज़ जो मैंने मतलब रियलाइज़ की है दिल्ली में आने के बाद, that is you need to manage your expenses, ठीक है। आपको एक्सपेंसेस किस तरह से मैनेज करना है, आपके पास एक बजट होता है, ठीक है, लिमिटेड अमाउंट का बजट होता है एंड वो वेरी करता है पर्सन टू पर्सन। तो लाइक वो आपके लिए एक मनी मैनेजमेंट सिखाती है आपको एंड डेफिनेटली मुझे बहुत सिखाया है। एंड ऐसा नहीं है कि मैं पहले मैनेज नहीं करता था, ऑफकोर्स पहले भी मैनेज करता था, बट अकेले रहने के बाद मैनेज किस तरह से करना है वो अब पता लगा है, ठीक है। इन सात दिन के अंदर बहुत कुछ चीज़ें सीखी है मैंने। तो लाइक वो ऐसा नहीं है कि कोई बंदा मुझे पर्सनली सिखा के गया है, वो दिल्ली ने खुद सिखा दिया है। तो डेफिनेटली अगर आप भी आउट स्टेशन स्टूडेंट हो तो आई गेस कि आपको भी ये वो चीज़ समझ में आई होगी कि कहाँ पे खर्चा करना है, कहाँ पे नहीं करना, वो आपको सोचना है। Your parents are not going to tell each and everything to you कि बेटा यहाँ करना है, यहाँ नहीं करना। उन्होंने इतने साल तक उन, उन्होंने बताया है, वो उन्होंने किया भी है, बट अभी अपनी बारी है। एंड जिस टाइम पर हम खुद रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं तो लाइक हमें चीज़ें धीरे धीरे समझने समझ में आने लगती है। काफ़ी बार होता है कि ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाते हैं तो बाद में रिग्रेट खुद को भी होता है कि यार वहाँ पर नहीं लगने चाहिए थे, फिर भी लग गए। उस चीज़ को लेके ही बैठ जाओ, नहीं नेक्स्ट टाइम ट्राई करो कि क्योंकि लास्ट टाइम जो गलती हुई है वो रिपीट ना हो, ठीक है। तो नंबर वन चीज़ यही है कि मनी मैनेजमेंट का समझ में आया थोड़ा एंड ऑफकोर्स आपको भी आया होगा। एंड नंबर टू चीज़ जो मैंने सीखी है, you are responsible for everything. Like आप जो भी एक्शंस लेने वाले हो, ठीक है, या कर रहे हो, उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है, ठीक है, आप ही रिस्पॉन्सिबल हो, ठीक है, कोई और रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेने वाला। बिकॉज जो भी एक्शंस होंगे वो अब तुम खुद ले रहे हो बिना किसी से पूछे। तो खुद का माइंडसेट लगा के देखो, खुद की थिंकिंग देखो, खुद की एनालिसिस करके फिर ही एक्शंस लो। अब ऐसा नहीं है कि हर बार तुम्हें कोई ना कोई आके बताएगा, जैसे कि पेरेंट्स अपने को बताया करते थे, अपने बड़े भाई बहन या फिर कोई भी अपना जो सीनियर होता था वो बताया करता था। बट अभी हम अकेले रह रहे हैं तो हमें कोई नहीं बताने वाला। तो हमारा हर एक्शन इस टाइप का होना चाहिए कि जो हमारी सेटिस्फेक्शंस को पूरा करे, ऑल्सो वो सही हो। अब सही गलत का जज करना हमारे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम किधर जा रहे हैं, हम गलत रास्ते पे जा रहे हैं सही रास्ते पे जा रहे हैं, वो हमें खुद सोचना पड़ेगा, ठीक है। बिकॉज अभी सारी पावर हमारे पास है तो रिस्पॉन्सिबल भी हमें होगा। कल को कुछ गलत होगा तो रिस्पॉन्सिबल हम ही होंगे, और कल को कुछ अच्छा होता है तो उसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल हम ही होंगे। तो यू नीड टू डिसाइड कि आप सही कर रहे हो या फिर गलत कर रहे हो। एंड डेफिनेटली ये चीज़ बहुत कुछ सीखी है मैंने कि यार हर कदम पर आपको सही एक्शन लेना ज़रूरी है। अब ऐसा नहीं है कि हर बार सही एक्शन लोगे ही लोगे, हो सकता है कि गलती हो बट उस चीज़ को रिपीट ना करो।
If you are having any question, any doubt, or you didn't understand any concept, whether it's related to boards or JEE NEET, if you are facing any problem while studying, then Filo app is the solution. Clear all your doubts anytime just by doing 3 easy steps. First of all, download this app from the Play Store or App Store. This is the first app, and after downloading this app from the Play Store, just sign in by putting your 10-digit mobile number in the app and you will, you would get login into the app. And just after the second step, just scan your query which you want to ask from the tutor and upload it on the app and submit it. Within 60 seconds, Filo will get connected you live with the tutor and you would get the answers. As you are seeing in the video, the tutor is explaining each and every concept which you have asked from him and he will clarify your every doubt. So what are you waiting for? Go and download this amazing app. Link is given in the description box and get your problem solved within 60 seconds. Use my referral code to get 10% discount. Link is given in the description box. Check it now.
Number 3 वो है कि you should be grateful for what you have. ठीक है, आने के बाद, Delhi आने के बाद ना यार पता क्या हुआ कि लाइक हम काफ़ी बार ये सोचते हैं कि यार फैमिली के अंदर ये नहीं है, हमारा घर ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, बहुत अच्छा नहीं बना हुआ, कंपेयर करते हैं हम, तो वो चीज़ यहाँ आकर एकदम ख़त्म हो गई है। एंड then and अब रियलाइज़ होता है कि यार जो फैमिली है जहाँ पर हम रहते हैं और अकेले आने के बावजूद भी यहाँ पर हमने अलग रूम लिया हो, अलग पीजी भी लिया हो, बट वो वाली फील नहीं आती। ठीक है, लाइक जो एक बॉन्ड बना होता है एंड उसको छोड़कर एक अलग शहर में जाके रहना, चाहे आपको कितनी भी फैसिलिटीज़ दे दो, बट वो चीज़ की कमी हमेशा रहती है। तो लाइक मतलब इवन I feel कि नहीं यार घर ज़्यादा बेटर है, बाहर आके पढ़ने से तो बेटर है कि अपने फैमिली के साथ रहो, वहाँ पे ज़्यादा इंजॉयमेंट है। ऑफकोर्स इंजॉयमेंट इधर भी है, बट स्टिल वो अकेलापन महसूस होता है कभी कभी। तो लाइक वो चीज़ भी मुझे फील हुई है एंड I hope so आपको भी होती होगी। नंबर 4 चीज़ इज़ टाइम मैनेजमेंट या फिर कह लो शेड्यूल। अब यहाँ पर रहने के बाद या फिर कहीं भी आप सिटी बाहर जा रहे हो तो आपको टाइम शेड्यूल आना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आप कोई भी चीज़ कभी भी कर रहे हो, you should have a proper schedule कि किस टाइम पर क्या चीज़ होनी है। अगर वो चीज़ नहीं होगी या फिर आपका कोई प्रॉपर स्केड्यूल नहीं होगा तो सारी चीज़ें मैसअप होगी। ठीक है, आप किस टाइम पे कौन सा काम कर रहे हो आपको खुद को नहीं पता होगा एंड आप उसके अकॉर्डिंग अपने टारगेट्स भी सेट नहीं कर पाओगे। ओके, तो लाइक आपको जो काम करना है उसके लिए आपको स्केड्यूल बनाना होगा कि इस टाइम पे इस टाइम पे मुझे ये काम करना है। अब स्केड्यूल ऐसा नहीं है कि सभी का सेम हो या सभी का फॉर्मेट सेम हो। किसी का हो सकता है कि मुझे एक दिन में इतने काम करने हैं तो करने हैं। अब टाइम डिवोट कर सकता है कि इस पर्टिकुलर काम में मुझे इतना टाइम लगाना है, इस पर्टिकुलर काम में इतना टाइम लगाना है। अपनी प्रायोरिटी सेट कर सकता है बंदा। दूसरा स्केड्यूल ऐसे हो सकता है कि सबसे पहले काम मुझे उठ के ये करना है, देन ये करना है, देन ये करना है, देन ये करना है, देन ये करना है। अलग अलग तरीके हैं, but you should have a proper schedule कि उसके अकॉर्डिंग आप फॉलो करो एंड उसके अकॉर्डिंग ही आपके एक्शंस लो, तभी चीज़ें फुलफिल हो पाएगी। अदरवाइज पूरा दिन निकल जाएगा and then you will realise कि यार आज तो कुछ नहीं किया, आज का दिन और बर्बाद हो गया। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि मैं सारी चीज़ें कर रहा हूँ, मेरे साथ भी हो रहा है, बिकॉज स्टार्टिंग स्टार्टिंग में थोड़ी दिक्कत आती है एंड स्टडीज़ वगैरह से तो लाइक यार काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है कि एकदम से शिफ्ट नहीं हो पा रहा, बिकॉज डेढ़ साल से ऑनलाइन मोड में पढ़ रहे थे तो एकदम से बुक्स को हाथ लगा के एंड पढ़ना डिफिकल्ट है, बट येस अगर ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली होगी चीज़ें। एंड लास्ट थिंग इज़ कि you need to be active. जहाँ पर भी आप एक्टिव नहीं हो वहाँ पर आप मार खा सकते हो, ठीक है। तो यानी कि आपको एक्टिव रहना है एंड किसी की बातों में नहीं आना, आपको अपने दिमाग के अकॉर्डिंग चलना है, आपको खुद के बारे में सोचना है सबसे पहले, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि सेल्फिश हो जाओ, ठीक है। सेल्फिश पहले तो होना पड़ेगा, लाइक खुद को सबसे प्रायोरिटी रखो एंड देन किसी को और को प्रायोरिटी दो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप दूसरे वालों को प्रायोरिटी ज़्यादा दे रहे हो एंड खुद को दे ही नहीं रहे हो। खुद के लिए टाइम ज़्यादा निकालो रेदर देन अदर्स। तो इस चीज़ को समझो एंड इस चीज़ को फॉलो करो एंड आई होप सो कि ये पांच चीज़ें आपने रिलेट की होगी। लाइक जस्ट मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता था एंड अगर आपने रिलेट की है, अगर आपको भी थोड़ा लगा कि हाँ यार चीज़ें सही है, एक्चुअल में हो रहा है ऐसा, तो comment box में मुझे एक बार कमेंट करके बताओ, मुझे भी काफ़ी अच्छा लगेगा। एंड अगर नहीं हो रही, अगर आपका कुछ इस पर ऑपोजिशन है, लाइक कुछ अलग है पॉइंट ऑफ व्यू, तो comment box में कमेंट करके बताओ। एंड वीडियो कैसी लगी मुझे बताओ एंड किन टॉपिक्स पे इन फ्यूचर वीडियोस देखना चाहोगे तो comment box हमेशा खुले हुए है, कभी भी टाइप कर सकते हो। आप Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो एंड वहाँ पर अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो। Till then stay tuned and all the best for your future endeavours. Thank you for watching this video.